और आज की हॉल वीडियो भी एक रिक्वेस्टेड वीडियो है गाइस, आप लोग देख सकते हैं कमेंट। हाय एवरीवन, वेलकम और welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मीशो से Rajputi jewellery की रिव्यू। ये मेरे honest रिव्यूज़ रहेंगे हमेशा की तरह। आज की हॉल वीडियो भी एक रिक्वेस्टेड वीडियो है गाइस, आप लोग देख सकते हैं कमेंट। आज की हॉल में आपको कुछ बैंगल्स एंड फुल नेक को कवर करने वाली चोकर सेट देखने को मिलेंगी गाइस, और सभी अंडर 350 होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आने पे एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और जैसे कि आपको अभी तक आई थिंक पता चल ही गया होगा, मैं वीक में दो वीडियो डालने लगी हूँ, एक थर्सडे एंड एक संडे को। तो इस संडे जो वीडियो आने वाली है गाइज उसको ज़रूर से देखिएगा, मिस बिल्कुल भी नहीं कीजिएगा। तो अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की ओर। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं सभी ज्वेलरी की पैकेजिंग बहुत अच्छी है गाइज, और ये भी प्रॉपर पैक्ड थे। मैं इसे अभी ओपन की हूँ, तो चलिए अब मैं एक एक करके शेयर करती हूँ। आज की रिव्यू वीडियो स्टार्ट करती हूँ one of my favourite jewellery के साथ। ये एक बैंगल सेट होने वाली है गाइज, और ये इस हॉल की सबसे कम प्राइस की है, बट ये मेरी फेवरेट हो चुकी है। ये देखिए गाइज, आपको बैंगल कुछ इस तरह का रिसीव होगा। ये आई थिंक अंडर 200 होंगे, 181 या ऐसे कुछ है, अंडर 200 है। एंड क्वालिटी देखिए गाइज, इसकी डिज़ाइन देखिए इतनी प्यारी है ना, इसमें बहुत सारे डिज़ाइन आपको ऑप्शन मिलेंगे। और ये फ्री साइज़ में अवेलेबल है। मुझे डर लग रहा था पहले कि फ्री साइज़ में कैसा रिसीव होगा, बट ये रिसीव होने के बाद भी मुझे लग रहा था नहीं आने को है, बट गाइज ये पहनने के बाद ये देखिए इसकी लॉक कुछ इस तरह में है। और ये मुझे लगता है मैक्सिमम लेडीज़ को आने वाली है। पूरा कुंदन वर्क किया गया है, बहुत प्यारा, फिनिशिंग बहुत अच्छी है। बट हाँ, इस जगह मुझे ये ये दो पर्ल मुझे इस जगह से मिसिंग मिली जो कि पैकेट में है। ये ऑन द वे ही कहीं पे डैमेज हुआ है, नहीं तो बहुत अच्छी है। और इसे स्टिक भी मैं आराम से कर लूँगी, मुझे बहुत पसंद आई है। और साइज़ पहले मैं डरी कि हाँ मुझे नहीं आने वाली है, बट इसकी लॉक देख सकते हैं गाइज, बहुत प्यारी है। मैं पहन के दिखाती हूँ आपको। और आप लोग सिर्फ इस कड़े को भी पहनते हैं ना तो बहुत प्यारी लुक आएगी। ये देखिए कुछ इस तरह से लुक आएगी। और बहुत सारे बैंगल्स होते हैं कि राउंड में होते हैं ना, तो वो डिज़ाइन इधर अगर आप लोग पहने तो वो घूम के फिर इस साइड आ जाती है, बट इसके साथ वो प्रॉब्लम नहीं है। ये आप जिधर रखिएगा, अगर इस साइड रखिएगा ये इधर ही रहेगी। इतनी प्यारी लग रही है, मुझे बहुत पसंद आई है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं दूसरी वाली भी दिखाती हूँ। इसमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप लोग देखिएगा। और इतने कम प्राइस में मुझे तो बहुत पसंद आई है। आप लोग बताइएगा आपको कैसी लग रही है। फिनिशिंग बहुत अच्छी है गाइस।
इसमें आपको ग्रीन एंड पिंक, ये जो बीच में है ना, ये पिंक कलर में है स्टोन एंड बाकी आपको ये मीनाकारी वर्क या कुछ बोलते हैं ना, जो साइड में ये ग्रीन वाली दिख रही है ना फ्लावर में बनी हुई, वो वही वर्क है। और ये जो है ये पर्ल है, बहुत प्यारी है गाइस, हाईली रिकमेंड करती हूँ, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इधर जो गोल्डन कलर है, इसकी भी गोल्डन कलर अच्छी लग रही है साड़ी के साथ या फिर सूट। अगर आप अनमैरिड हैं तो भी बहुत अच्छा लगेगा, पार्टी वगैरह में कैरी कीजिएगा। और मैरिड हैं तो, तो हमारे हाथों में तो अच्छी लगती है, बहुत अच्छी लगेगी guys, highly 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 recommend. चलिए दिखाती हूँ नेक्स्ट कैसा रिसीव हुआ है।
आज की नेक्स्ट बैंगल सेट आपको कुछ इस तरह के पैकेजिंग में रिसीव होगा, बट ये मुझे लगता है काफ़ी बड़ी आने वाली है। मुझे टू एट ही साइज़ आती है और मैं ऑर्डर भी वही की हूँ, बट मुझे नहीं लगता ये दो आठ में है। फिर देखते हैं पहन के कैसा लगता है। बैंगल्स तो बहुत सुंदर है गाइज, ये देखिए, ये कुछ इस तरह में आपको रिसीव होंगे, बहुत प्यारी है, गोल्डन कलर भी बहुत अच्छी लग रही है। ये प्रॉपर वो पद्मावत वाला मूवी वाला फीलिंग आ रहा है ये देख के, पता नहीं याद आ गया। ये देखिए बहुत प्यारी है गाइज, आप लोग ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। और लाइट वेट है, बहुत हैवी नहीं है, अच्छी लग रही है। इसमें भी कलर ऑप्शंस हैं आई थिंक, एक मिनट मैं ट्राई कर लेती हूँ। नहीं, ये अच्छी आ रही है मेरे साथ है ना, राइट में मुझे सही आती है, लेफ़्ट में थोड़ी सी लूज़ होती है। और अगर मैं टू एट से छोटी साइज़ लूँ तो फिर मुझे राइट हैंड में बहुत प्रॉब्लम होती है। तो ये मुझे तो सही आ रही है। ये ऊपर जो डिज़ाइन है ना, इस वजह से ये थोड़ी बड़ी लग रही थी, नहीं तो साइज़ प्रॉपर है गाइस, अच्छी लग रही है, आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए फिनिशिंग वगैरह बहुत अच्छी है और इसमें भी कहीं से भी कुछ नहीं चुभ रहा है, और पहली वाली में भी कहीं से भी नहीं कुछ होता है ना, कभी-कभी कुछ नोकीले वाले कुछ निकले हुए होते हैं, वैसा कुछ भी नहीं है। बहुत अच्छी फिनिशिंग है, इसमें स्टोन लगी हुई है, स्टिक किए गए हैं। और ये जो ग्रीन देख रहे हैं आप लोग, ये आई थिंक ये मुझे लग रहा है पेंट या कुछ किया गया है, तो वो तो मैं नहीं बता सकती निकलेगा या नहीं, बट इन बैंगल्स को ऐसे भी पानी से तो बचा के ही रखना चाहिए। बैंगल को नज़दीक से आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए इसकी डिटेलिंग्स बहुत प्यारी है गाइस, बहुत अच्छे से की गई है। Highly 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 recommended piece है ये भी, आप लोग ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। ग्रीन कलर ऐसी होती है आप किसी भी ड्रेस के साथ कैरी कर सकते हैं, तो इस वजह से मैं ग्रीन ऑर्डर की हूँ। बहुत सुंदर लग रही है, ये देखिए। तो ये था आज का सेकंड बैंगल। चलिए दिखाती हूँ थर्ड कैसा रिसीव हुआ है। आज की थर्ड बैंगल आपको कुछ इस तरह में रिसीव होंगे। ये गोल्डन वाइट पर्ल लगी हुई है, ग्रीन एंड पिंक स्टोन लगे हुए हैं, बहुत प्यारी लग रही है गाइज ये भी। इसकी भी गोल्डन कलर अच्छी लग रही है और इस बैंगल में थोड़ी सी वेट है, अच्छी है, बहुत ज़्यादा वेट नहीं है बट हाँ हल्का है। जैसे इससे पहले जो मैं दिखाई वो बिल्कुल ही लाइट वेट थी, बट इसमें हल्की है। और डिज़ाइन आप लोग देख सकते हैं गाइज, आई होप आप लोगों को डिज़ाइन पता चल रहा हो। बहुत प्यारी है गाइज, इस बैंगल को भी मैं रिकमेंड करती हूँ।
और इसमें जो पर्ल लगी हुई ना छोटे छोटे वाइट वाली, ये स्टिक किए गए हैं तो वो निकलने का मे भी डर रहे, बट अगर वो निकलता भी है ना तो मुझे नहीं लगता वो उतना बुरा लगेगा उसके बाद भी। और अगर एक आध निकल जाते हैं तब तो वो नज़र भी नहीं आएंगे, नोटिस भी नहीं किया जा सकेगा, बट अगर मैक्सिमम निकल जाए फिर भी वो बुरा नहीं लगेगा। डिज़ाइन इतनी प्यारी है, ये देखिए। अब मुझे ये भी टू एट साइज़ में ही रिसीव हुए हैं तो अच्छी लगी। कभी कभी होता है कि साइज़ कुछ और रिसीव हो जाते हैं, वो चीज़ नहीं है, बहुत अच्छी क्वालिटी है। ये देखिए अंदर आपको ये अंदर की और फिनिशिंग मैं दिखा रही हूँ, बहुत अच्छी है गाइस, कहीं भी कुछ भी चुभ नहीं रहा है। बहुत लाइट सा, ये देख सकते हैं आप लोग, ये कॉर्नर जो है बहुत लाइट सा, अगर इस जगह हल्की फुल्की लगेगी नहीं तो बैंगल बहुत अच्छी है। मैं इस बैंगल को भी रिकमेंड करती हूँ, आप लोग इसे भी ट्राई कर सकते हैं। ये देखिए पहनने के बाद कुछ इस तरह का लुक आ रहा है। इसे अगर आप लोग फोर के सेट में, आई I mean mean, दो पेयर अगर मंगवाते हैं तो इसकी लुक और भी अच्छी आएगी। इस सेट, इस बैंगल को भी मैं रिकमेंड करती हूँ, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और प्राइस बहुत अफोर्डेबल लगा मुझे, तो मैं तो इसे रिकमेंड करती हूँ। तो ये था आज का थर्ड बैंगल। चलिए दिखाती हूँ नेक्स्ट चोकर सेट कैसा रिसीव हुआ है। आज की नेक्स्ट ज्वेलरी गाइस, ये मैं सेम सेलर से ही दो सेट ऑर्डर की थी, तो मुझे ये सेम बॉक्स में दोनों सेट एक ही साथ रिसीव हुए हैं। पैकेजिंग बहुत अच्छी थी, प्रॉपर प्लास्टिक के अंदर था। ये देखिए प्लास्टिक के अंदर थी, मैं इसे निकाली हूँ तो एक एक करके मैं इसे दिखाती हूँ। तो चोकर सेट आपको कुछ इस पैटर्न में रिसीव होगा, बहुत अच्छी है गाइस, बहुत प्यारी लग रही है, फिनिशिंग बहुत अच्छी है, आप लोग देख सकते हैं। और ये नीचे के भी फिनिशिंग देखिए, बहुत किसी में होता है कि ये बिल्कुल स्टीफ टाइप रहते हैं, बट ये इतनी अच्छी, ये देख सकते हैं आप लोग, मैं क्या ही बोलूँ, बहुत प्यारी है। इसकी गोल्डन कलर भी बहुत अच्छी है और इसमें आपको गोल्डन तो है ही, वाइट पर्ल ऊपर भी लगे हुए मिलेंगे। ये बीच में ये कुंदन वर्क है वाइट में, ये मीनाकारी जो वर्क बोलते हैं ग्रीन वाली है, एंड बीच में आपको पिंक स्टोन रिसीव होंगे। बहुत प्यारी है गाइस, इस सेट को भी मैं हाईली रिकमेंड करती हूँ। इसकी और एक प्लस पॉइंट कि आपको ये देखिए कुछ इस तरह का लॉक रिसीव होगा, इसे आप लोग किसी और सेट के भी साथ कैरी कर सकते हैं। और इस तरह की लॉक रहने से होती है कि टाइम के साथ ना इस जगह ये ख़राब नहीं होती है, बहुत किसी में हो जाती है, बट इसके साथ ये देख सकते हैं आप लोग, ये प्रॉपर लॉक है दोनों साइड, आप लोग इसे ओपन करके किसी और के भी साथ कैरी कर सकते हैं। और इस जगह छोटी-छोटी ये मोती लगी हुई है, बहुत अच्छी है गाइस, मैं जितनी तारीफ़ करूँ उतनी कम है, बहुत प्यारी लग रही है। गोल्डन कलर भी इसकी मैट फिनिश होने वाली है, तो अच्छी लग रही है, बहुत चमक वाला नहीं है। और बैक से आप लोग देख सकते हैं ये वेलवेट के मटेरियल में पूरा ये कपड़ा लगा हुआ मिलेगा, बहुत अच्छी लग रही थी। और गले में लगाने पे तो बहुत प्यारी लग रही है। एक मिनट मैं दिखाती हूँ, ये देखिए, ये पूरा हैवी फुल नेक को आपके कवर करेगा। बहुत प्यारी लुक आ रही है। हाईली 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 रिकमेंड करती हूँ इस सेट को भी। और आप लोग कमेंट में प्लीज़ बताइएगा आपको कैसा लग रहा है आज की हॉल वीडियो। और ये देखिए वी नेक के ड्रेस के साथ अगर आप लोग पहनते हैं ना तो लुक बहुत प्यारी आएगी। मैं इस सेट को हाईली रिकमेंड करती हूँ और फिनिशिंग बहुत अच्छी है गाइस। एक मिनट मैं नज़दीक से दिखाती हूँ। ये देखिए नीचे की, ये नीचे वाइट पर्ल लगी हुई है, बीच बीच में इस जगह भी आपको वाइट स्टोन लगे हुए मिलेंगे। I hope आप लोगों को विजिबल हो रहा हो। इस जगह जो पर्ल लगी है ये भी बहुत अच्छे तरीके से स्टिक किया गया है। मैं इस सेट को, मुझे नहीं लगा था इतनी अच्छी रिसीव होगी, मुझे लगा था वही जो बहुत चमक वाला गोल्डन कलर होती है ना वही रिसीव होने वाली है, बट नहीं, बहुत प्यारी लग रही है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आप लोग बाय करते हैं तो ज़रूर कमेंट में बताइएगा कैसा रिसीव हुआ। तो ये था आज का सेकंड लास्ट सेट। चलिए दिखाती हूँ। ओ, इसकी इयररिंग्स तो मैं अभी दिखाना ही भूल गई, दिखा रही हूँ, एक मिनट। इसकी इयररिंग्स आपको कुछ इस तरह में रिसीव होंगे, बहुत अच्छी है गाइस। ये देखिए, ये पूरा आपको सेम जैसे नेक वाले में थी ना, एक मिनट देखिए, ये जैसे बीच में फ्लावर बनी हुई है ना, सेम आपको इयररिंग्स में भी रिसीव होंगे। और इसमें में ये कुंदन लगी हुई है, ऊपर भी और नीचे भी देख सकते हैं। ये जो छोटी वाली है इसमें भी लगी हुई है एंड इसमें भी बहुत अच्छे तरीके से स्टिक किया गया। बहुत लाइट वेट है पूरा ज्वेलरी, नेक पीस भी एंड इयररिंग्स। चलिए अब लास्ट देखते हैं कैसा रिसीव हुआ है। आज के लास्ट चोकर सेट आपको कुछ इस तरह में रिसीव होगा। ये भी सेम सेलर से ही है, मैं तो पहले ही बता चुकी हूँ। और ये भी बहुत प्यारी लग रही है गाइस, फुल नेक को कवर करेगा। और इसमें भी आपको ऊपर ये देखिए, ये पर्ल लगी हुई रिसीव होगी और इसमें आपको ग्रीन, सिर्फ ग्रीन एंड वाइट गोल्डन के कॉम्बिनेशन में रिसीव होगा। तो ये जितने भी आपको दिख रही है ना, ये डार्क ग्रीन से मीनाकारी वर्क किया गया है, नीचे पर्ल है, कुंदन है, बहुत प्यारी लग रही है गाइज। इस सेट को भी मैं रिकमेंड करती हूँ। बट हाँ, दोनों के गोल्डन कलर में आपको डिफरेंस रिसीव होगा। उसकी गोल्डन कलर मुझे बहुत अच्छी लग रही थी, वो मैट फिनिश में थी और इसमें थोड़ी सी येलोनेस है, तो वो चीज़ अगर आप लोग अच्छी लगती है अगर आप लोगों को, तो आप लोग इसे भी बाय कर सकते हैं। मुझे इतनी चमक वाली गोल्डन कलर पसंद नहीं है, मैं हर ज्वेलरी वीडियो में आपके साथ शेयर करती हूँ। तो ये वही वाली गोल्डन कलर है। और अगर आप लोगों को ना रिसीव होती है, देखिए ये इस जगह से ना ये रिमूव भी हो जाती है बहुत ईजिली, ये हुक टाइप में है। ये अगर निकली हुई मिले तो ऐसा मत सोचिएगा कि आपको डिफेक्टिव पीस रिसीव हुआ है। आप लोग इसे ईजिली यहाँ लगा के और टाइट कर सकते हैं। ये देखिए कुछ इस तरह से आप लोग लगा सकते हैं। तो इस ये सेट को भी मैं रिकमेंड करती हूँ, बट गोल्डन कलर आप लोग ध्यान रखिएगा वैसी है। इसकी भी हुक सेम आपको लॉक वैसी रिसीव होगी जैसे पहली वाली में थी। ये देखिए, ये चीज़ बहुत अच्छी लगी मुझे। और इसके मोती में ये आपको इस जगह थोड़ा सा अंतर मिलेगा उसके वाले में, और इसमें बीच में इसमें पर्ल लगी हुई है। और ये तो बैक आप लोग देख ही सकते हैं। और इसमें भी आपको ये वेलवेट के मटेरियल में कपड़ा लगा हुआ मिलेगा। बहुत अच्छी लग रही है गाइस। इसकी वजह से ना नेक में कोई भी इरिटेशन नहीं होती है, वो चीज़ मुझे अच्छी लगती है। वेलवेट अगर लगा हुआ रहता है
तो मैं इस सेट को भी रिकमेंड करती हूँ। मैं एक मिनट लगा के दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये लगने के बाद ये भी पूरा नेक को कवर करेगा। बहुत प्यारा लुक आ रहा है गाइस। ये पता मुझे लगता है ना, ये मैं सिर्फ इसे देख रही हूँ ना इसलिए इसकी गोल्डन बहुत ज़्यादा येलो लग रहा है, नहीं तो अगर इसे आप लोग साड़ी के साथ, सिल्क साड़ी जिसमें गोल्डन वर्क वगैरह हो, उसके साथ जब कैरी कीजिएगा ना तो ये उतना नज़र नहीं आएगा। सेट बहुत प्यारी है, आप लोग ट्राई कर सकते हैं। ये था आज का लास्ट सेट। चलिए मैं इसकी इयररिंग्स भी आपको दिखा देती हूँ। बहुत बड़े बड़े रिसीव आपको इयररिंग्स कुछ इस तरह में झुमके वाले पैटर्न में रिसीव होगी। इयररिंग्स भी बहुत प्यारी लग रही है गाइस। और कहीं से भी कुछ भी मिसिंग या फिर फॉल्ट रिसीव नहीं हुआ है, बहुत अच्छी फिनिशिंग के साथ रिसीव हुआ है। और इसके भी क्वालिटी बहुत अच्छी लग रही है, लाइट वेट है पूरा ज्वेलरी। इस सेट को भी रिकमेंड करती हूँ, बस वो गोल्डन गोल्डन कलर आप लोग ध्यान रखिएगा। तो ये था आज का लास्ट ज्वेलरी। और आप लोग मेरी शॉर्ट्स देख रहे हैं या नहीं, अगर नहीं देख रहे हैं तो जाके ज़रूर देखिए, मैं बहुत अच्छी अच्छी आइडियाज़ आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और कमेंट में बताना मत भूलिएगा आज के हॉल वीडियो में आपको कौन सी सेट पसंद आई है और आपको किस पर हॉल वीडियो चाहिए वो भी कमेंट कर सकते हैं, मैं उस पर भी हॉल वीडियो ज़रूर लेके आऊँगी। तो आज के लिए बस इतना ही, आगे मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thank you.